साथियों मूल बात क्या है मूल बात यही है हाच सरकार इनोवेटर्स के पाउं में जंजीर डाल कर नहीं उनमें जोज वरकर करके उन्हें आगे बढ़ा रही है अगर आपको जियो स्पेशल खेतर में इनोवेशन करना हो नए तरह के ड्रोन बनाना हो या स्पेश के खेतर में कोई नई सेटलाइट या रोकेट बनाना हो इसके लिए सबसे खुला सबसे नर्चनिंग वातावरन आज हिंदूस्तान में उपलब देए दोस्तों कि एक समय में भारत में कोई नई कंपनी रेजिस्टर कराने चाहता था तो उसे रेजिस्टरी में कागड़ डालने के बाद वो भूल जाता था तब तक रेजिस्टी नहीं होती थी महिले लग जाते थे जो भरोसा बढ़ जाता है सरकार का नागरीकों पर भरोसा बढ़ता है अब इस वाइस की खाई खतम होती है नतीजा यह आता है कि आज अगर कंपनी रेजिस्टर करनी है तो चोबिस घंड़ लगते हैं तो चोबिस घंड़ लगते हैं तो चोबिस घंड़ बीते कुछ वर्षों में सरकार की एक आदत थी एक चेंबर हो ओफिस का छे टेबल हो नंबर एक ने जनवरी में आप से कुछ चीज़ें मांगी नंबर दो के टेबल वाला फरवरी में फिर वही मांगेगा फिर नंबर पांच वाला टेबल फेबरु आरे एंड में कहे गई है और वो कागिर लाओ जरब मुझे जरूरत है यहाने नागिरिकों को लगातार हसानों की तादान में दोस्तों कम्प्लाइंट यह लाओ बोलाओ यह लाओ बोलाओ और वो लेकर के क्या करते थे वो वो जाने और आप जाने साथिवाब हरान हो जाएंगे अब यह काम भी मुझे करना पड़ रहा है पच्चीस हजार से ज़्यादा कम्प्लाइंट खत्म किया हमने इतना ही नहीं मैं दो हजार तेरा में चुनाओ के यह तैयरी कर रहा था क्योंकि मेरी पार्ट्री ने गोशिद कर दिया था कि इसको प्रदान मंत्री बनाने वाले है आरा कि तो मैं जा तग यह थे भाषण करता दरों ने टिल्शा एक दिन दिल्ली में सब ब्यापारियोंने मुझे बुलाया तो ब्यापारी का बड़ा समयलन था उसमें जो मेरे आगे सर्जन बोल रहे थे वो कह रहे थे, देखिए, वो कानून बना है, वो कानून बना है, ये कानून बना है, इसका कानून हुआ, सारा धिर सारे कानून बता रहे थो, अब चुनाओ के समय तो सब लोग यही कहते हैं, ठीके मैं कर लूँगा, लेकि दोस्तों मैं जरा दूसरी मिट्टी का इंसान हू तो मैं भाशन देने के खड़ा हुआ यह 2013 की बात है मैं भाशन देने के खड़ा हुआ मैंने के आप लोग कानू बनाने की बात करते हैं मैं तो मेरा देरादा ही अलग है मुझे पता नहीं मैं आपको बताओंगा बोड दोगे के नहीं दोगे मेरी तो छुटी कर दो कि आप लोग मैंने का मैं आपको वाज़ा करता हूँ मैं हर दिन एक कानून खत्म करूंगा आकर के बहुत लोगों को अस्षिल हुआ था कि यह इंसान को कुछ समझ नहीं है राय सरकार क्या होती है ऐसे ही माना हो और क्या लेकिन आज दोस्तों मैं आपको मेरा हिसाब दे रहा हूँ पहले पॉट साल में पंद्रा सो कानून खत्म करती है यह सब क्यों यह नागरीकों पर यह कानूनों की जंजाल का बॉझ क्यों यह भारत देश आजाद हो चुका है न देश मोदी का नहीं है देश 130 खरोड नागरीकों का है अब देखिए देश में पहले तो हमारा हमारा देश की विशेता देखिए साथ देश एक समिदन दो थे क्यों इतनी देर लगी पुराने जमाने में कहते हैं थे टूब नाइट मालूम है ने दो समिदन थे साथ दसक हो गए दोस्तों साथ दसक हो गए एक देश एक समिदन लागू करते करते अब लागू हुआ दोस्तों गरीब को राशनकार दोस्तों अगर वो जबलपूर में रहता है राशनकार वहां का है और अगर मजबुरन उसको जैपूर में जाना पड़ा जिनकी गुजारने के लिए तो वो राशनकार काम नहीं आता था देश एक ही था लेकिन राशनकार अलग थे आज वन नेशन वन राशनकार हो गया पहले कोई देश में इन्वेश्मेंट करने आता था गुजरात में जाता था तो एक टैक्सेशन महाराश्चन जाता था दूसरा टैक्सेशन बंगाल में जाता था टीसर टैक्सेशन अगर उसकी तील-चार कंपनिया ये कंपनी गुजरात में दूसरी कंपनी महाराश्चन तो तीनों जगह पर अलग अलग कानूनों से कारोबार चलता था दोस्तों आज टैक्स विवस्ता एक जैसे लागू हो गई कि नहीं हो गई और हमारी वित्न मंत्रियां बैठी है निर्मला जी अपरील मेढे मैं क्या हुआ मालूanks है न जी एस्टी का रेकॉर्ड क्लेक्शन हो गया है 168,000 रूपीज 168,000 क्रोड one nation, one test के दिशा में यह मजबुति के साथ हुआ का नहीं हुआ दोस्तो साथियों मेक इन इंडिया आज आत्मंदिर पर भारत का ड्राइमिंग फोर्ट बन रही है आत्म विश्वात से भरा भारत आज प्रोसेसी आसान ही कर रहा है बलकि प्रोडक्शनल निंग इंसेंटिव से इंवेस्टमेंट को सपोर्ट भी कर रहा है इसका बड़ा प्रफाव भारत से होने वाले एक्सपोर्ट पर भी दिख रहा है अभी कुछ दिन पहले हमने 400 बिलियन डॉलर एक्सपोर्ट का रेकॉर्ड तोड़ दिया अगर हम गूर्ड एंड सर्विसिस को देखें तो पिछले साल भारत से 670 बिलियन डॉलर याने करीब करीब 50 लाग करोड रुपय का एक्सपोर्ट हुआ है आंकरा देखकर के ताल में हाथ जम गए गया भारत के अनेग नए जिले नए ने देशों में नए ने इंडेस्टिशन पर एक्सपोर्ट के लिए अपना दाइरह बढ़ा रहे हैं और तेजी से एक्सपोर्ट हो रहा है और उसका एक मजा भी है जो आज देश में बन रहा है ना जीरो डिफेक्ट, जीरो इफेक्ट के मंत्रे से लिए करके चल रहा है कि प्रोडक्शन की क्वालिटी में डिफेक्ट नहीं है और प्रोडक्शन में अन्वार्मेंट पर कोई इफेक्ट नहीं है